Hello friends, welcome to more creative. दोस्तों, आज दो फरवरी दिन शुक्रवार है, वही हिंदी महीना माघ और कृष्ण पक्ष की अष्टमी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बड़ी खबरें। यदि आपको खबरें पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और आप हमें प्रदेश के किस जिले से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। दोस्तों, एक फरवरी को देश की वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने बजट पेश किया है। इस पर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी ने अंतरिम बजट को बताया है सर्वहितैषी और सर्व समाजसेवी। वहीं कांग्रेस ने बजट पर वार करते हुए कहा कि यह चुनावी भाषण है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण जी ने गुरुवार एक फरवरी को संसद में मोदी सरकार का अंतरिम बजट पेश किया। बजट में महिलाओं, किसानों, युवाओं के लिए कई घोषणाएं की गई। इसके साथ ही आशा कार्यकर्ता, आंगनबाड़ी कार्यकर्ता तथा सहयोगियों को आयुष्मान भारत का लाभ दिए जाने का फैसला लिया गया। वहीं बजट में दो करोड़ नए प्रधानमंत्री आवास बनाने तथा लखपति दीदी योजना के लिए तीन करोड़ बहनों को लखपति दीदी बनाने की भी बात कही गई। इस बजट की भाजपा नेता बहुत तारीफ कर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस ने वित्त मंत्री के बजट को चुनावी भाषण करार दे दिया। दोस्तों, ज्ञानवापी मामले पर वाराणसी कोर्ट ने फैसला सुनाया है। इस फैसले पर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने दी है बधाई। वाराणसी की जिला अदालत द्वारा हिंदू पक्ष को ज्ञानवापी स्थित व्यास तहखाने में पूजा करने का अधिकार दे दिया गया है। कोर्ट में जिला प्रशासन को निर्देश दिए गए हैं कि वह सात दिनों के अंदर बैरिकेडिंग कर व्यवस्थाओं को सुनिश्चित करे। इस फैसले के बाद से जहां हिंदू पक्षकार खुश हैं, वहीं पूरे देश में खुशी की लहर दौड़ गई है। भाजपा के कई वरिष्ठ नेता भी फैसले का स्वागत कर रहे हैं। वहीं मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने भी इस फैसले पर खुशी जताई है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि मुझे बनारस कोर्ट के फैसले पर बहुत खुशी है। मेरा मानना है कि यह फैसला मील का पत्थर साबित होगा। उन्होंने कोर्ट का भी आभार जताते हुए कहा कि जो रिपोर्ट एएसआई ने सौंपी थी उसके तथ्य भी बताते हैं कि जिनके पक्ष में फैसला आना चाहिए था उन्हीं के पक्ष में फैसला आया है। वहीं भावनात्मक रूप से आज का दिन हिंदू समाज के लिए काफ़ी अच्छा दिन रहा है, जो वाराणसी कोर्ट ने सुनाया है। पूर्व विधायक रमाबाई सहित पांच आरोपियों को बिजली कर्मी को धमकाने पर मिली है बड़ी सजा। दोस्तों, 2016 का मामला है। वर्ष 2016 में रमाबाई ने विधायक रहते हुए अपने समर्थकों के साथ एक बिजली कर्मी के घर पहुंचकर हंगामा करते हुए समर्थक पर कार्रवाई करने पर धमकाया था। मामले में कोर्ट ने अब इसे तीन माह के कारावास की सजा सुना दी है। इसके लिए विधायक रमाबाई सहित उन पांच समर्थकों को एमपी एमएलए की स्पेशल कोर्ट ने बिजली कर्मी को धमकाने के अपराध में इन्हें दोषी करार दिया है। वहीं विशेष न्यायाधीश ने सभी आरोपियों को तीन तीन माह का कारावास और जुर्माना भी दंडित किया है।
किसानों के लिए बड़ी खबर है, मौसम की मार से इस सीजन में गेहूं और चने का उत्पादन कम होने की आशंका है, जिससे अब किसान चिंतित हो गए हैं। दोस्तों, रबी के सीजन में मौसम की मार ने किसानों की धड़कन बढ़ा दी है। पिछले दिनों लगातार सीने वाली धुंध ने फसलों का मिजाज बदल दिया है, जिसके कारण चने में कम फ्लावरिंग एवं गेहूं में इल्ली का आना तथा मक्के में इल्ली का प्रकोप फसल को खोखला कर रहा है। इस बार निमाड़ क्षेत्र में चने की फसल नब्बे हजार हेक्टेयर में बोई गई है। वहीं आपको बता दें कि किसानों को ज़्यादा आमदनी चने की फसल से ही होती है, लेकिन इस बार मौसम ने किसानों की इस आमदनी को कम कर दिया है। पूर्व cm Kamalnath जी ने अंतरिम बजट को बताया है खजूर का पेड़। बजट 2024 पर कमलनाथ जी ने प्रतिक्रिया देते हुए आगे कहा कि 2024 के बजट में किसानों के पक्ष में एक भी ढंग की बात सरकार नहीं बोल पाई। बजट में युवाओं, महिलाओं, बेरोजगारों, किसानों और जवानों के लिए कुछ भी नहीं है। वहीं कमलनाथ जी ने कहा कि मोदी सरकार ने वादा किया था कि 2022 में किसानों की आमदनी दोगुनी कर दी जाएगी, लेकिन आज 2024 के बजट में भी किसानों के पक्ष में एक भी ढंग की बात सरकार नहीं बोल पाई है। बजट में युवाओं, महिलाओं, किसानों, बेरोजगारों तथा जवानों के लिए कुछ भी नहीं किया गया है। सरकार ने देश के आर्थिक विकास का कोई खाका भी पेश नहीं किया और जो बातें कही गई थी, जो वादे किए गए थे, वह भी अभी तक पूरे नहीं हो पाए हैं। यह बजट नहीं, सिर्फ एक झुनझुना है। इस प्रकार कमलनाथ जी ने बजट पर प्रतिक्रिया दी है। दोस्तों, प्रधानमंत्री के सपनों को साकार कर रहे हैं भोपाल के सैफुद्दीन। दोस्तों, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत की थी। उन्होंने देश के सभी नागरिकों से इस अभियान में जुड़ने की अपील भी की थी, जिसके बाद राजधानी भोपाल के सैफुद्दीन ने इस अभियान को अपने जीवन से जोड़ दिया। अपनी एक्टिवा में उन्होंने स्वच्छता को लेकर कई संदेश लिखे हैं। वहीं गीले और सूखे कचरे के लिए थैला भी साथ लेकर चलते हैं। जहां भी उन्हें गंदगी दिखाई देती है उसे वे अपनी झोली में भर लेते हैं। अब तक उन्होंने देश तथा प्रदेश के 500 से अधिक शहरों तथा गांवों में लोगों को स्वच्छता का संदेश दे दिया और यह उनका काम लगातार जारी है। दोस्तों, मध्य प्रदेश में अरबों रुपए के निवेश लाने के लिए खाका तैयार हो चुका है। दोस्तों, आपको बता दें कि उज्जैन शहर में महीने भर बाद एक या दो मार्च को होने वाली इन्वेस्टर समिट की तैयारी पूरी कर ली गई है। इसमें सूक्ष्म, लघु तथा मध्यम उद्यम वाले अरबों रुपए के औद्योगिक निवेश लाने का खाका तैयार किया गया है। इसकी रिपोर्ट एक दो दिन में मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव को सुपुर्द कर दी जाएगी। ये उद्योग प्रदेश के उज्जैन, देवास, पीथमपुर, जबलपुर सहित कई शहरों में लगाए जाएंगे। इन नए उद्योगों के लिए दो सौ पैंसठ हेक्टेयर जमीन भी चुन ली गई है, जिसका अवलोकन समिट में शामिल निवेशकों को प्रस्तावित करना है। यदि ये अरबों रुपए के निवेश प्रदेश में आते हैं तो प्रदेश की अर्थव्यवस्था में बढ़ोतरी होगी।
दोस्तों, युवाओं के लिए खुशखबरी है। मुख्यमंत्री मोहन यादव ने प्रदेश के मुरैना जिले से सात लाख युवाओं को स्वरोजगार हेतु गढ़ा है कीर्तिमान। मुख्यमंत्री मोहन यादव गुरुवार को मुरैना दौरे पर आए थे। यहाँ उन्होंने प्रदेश भर के सात लाख युवाओं को स्वरोजगार के लिए पाँच हजार एक सौ इक्यावन करोड़ अठारह लाख नब्बे हजार रुपए की ऋण राशि वितरित की है। मुरैना में उन्होंने राज्य स्तरीय रोजगार दिवस कार्यक्रम का आयोजन किया। पहले यह आयोजन इकतीस जनवरी को होना था, लेकिन मुख्यमंत्री के दौरे के कारण इसे एक दिन आगे बढ़ा दिया गया, अर्थात यह आयोजन एक फरवरी को हुआ। इस आयोजन अर्थात रोजगार मेले से प्रदेश के सात लाख बेरोजगार युवाओं को मिलेगा बड़ा लाभ। दोस्तों, बजट में कहा गया है कि महिलाओं को लखपति दीदी बनाया जाएगा, लेकिन महिलाओं को लखपति दीदी बनने के लिए जो जरूरी डॉक्यूमेंट लगेंगे वे इस प्रकार से हैं। बताया जा रहा है कि लखपति दीदी बनने के लिए जरूरी नियम तथा जरूरी डॉक्यूमेंट लगेंगे। इस स्कीम का लाभ लेने के लिए महिला को संबंधित राज्य का स्थायी निवासी होना जरूरी है। वहीं महिला का स्वयं सहायता समूह से जुड़ना भी जरूरी है। इस स्कीम से जुड़ने के लिए जरूरी डॉक्यूमेंट आधार कार्ड, आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, बैंक खाता, registered mobile number, passport size की फ़ोटो लगेंगी। यदि ये सभी डॉक्यूमेंट आपके पास हैं और आप महिला स्व सहायता समूह से जुड़ी हुई हैं, तभी आप लखपति दीदी का लाभ ले सकती हैं। इस प्रकार से जानकारियाँ थी। तो मिलते हैं सर अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।